Let's solve a new problem based on greatest integer function. So question में दिया हुआ है कि if d1 is the domain of function f1 and d2 is the domain of function f2, then value of d1 intersection d2। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हैं। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके आप बताना है कि इन दोनों के डोमेन के इंटरसेक्शन की वैल्यू क्या होगी। ठीक है, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने से पहले आ, आज मैं एक ग्रेट मैथमेटिशियन के बारे में बात करना चाहता हूं जिनका नाम था श्रीनिवासा रामानुजन। ठीक है, इनके बारे में हम लोग जानते ही हैं कि ये एक बहुत ही प्रसिद्ध और ग्रेट मैथमेटिशियन थे। इन्होंने मैथमेटिक्स के लिए बहुत कुछ किया और बहुत सारे डेरिवेशन दिए। एक्चुअली में इन्होंने डेरिवेशन के रिजल्ट्स दिए। लोग कहते हैं कि इनकी आर्थिक स्थिति यानी फाइनेंशियल कंडीशन इतनी ख़राब थी कि एक ये मतलब एक नोटबुक भी नहीं खरीद सकते थे, परचेज कर सकते थे ये कि उस पर किसी प्रॉब्लम को डिराइव करें, ठीक है, डिराइव कर सकें और लिख सकें। तो ये क्या करते थे, इनके पास एक स्लेट होता था, स्लेट पे क्या करते थे कि ये डिराइव करते थे और जो भी डेरिवेशन का रिजल्ट आता था उसको नोट डाउन कर देते थे। ठीक है, तो Greatest Integer Function में भी इन्होंने कुछ इक्वेशंस दिए हैं, उनमें से एक इक्वेशंस के बारे में हम लोग आज बात करेंगे। ठीक है, इक्वेशन क्या था? इक्वेशन था कि greatest integer of n by three plus greatest integer of n plus two by six plus greatest integer of n plus four by six is equals to greatest integer of n by 2 plus greatest integer of n plus 3 by 6। ठीक है, इस ग्रेटेस्ट इंटीजर इक्वेशन को इन्होंने डिराइव किया होगा और इसके रिजल्ट, मतलब किसी ग्रेटेस्ट इंटीजर इक्वेशन को इन्होंने डिराइव किया होगा और रिजल्ट को इस तरीके से लिख दिया था। ऐसे ही बहुत सारे ग्रेटेस्ट इंटीजर इक्वेशन को इन्होंने लिखा था, कुछ greatest integer greatest integer equation को लिखा था और उसके रिजल्ट को इन्होंने अपने नोटबुक में लिख दिया था। उसमें से एक रिजल्ट ये था। ठीक है, तो इस रिजल्ट के बारे में हम लोग आज बात करेंगे कि ये रिजल्ट आया कैसे और और देखेंगे कि इस रिजल्ट में जो चीज़ें यूज़ हो रही हैं उन चीज़ों से इस प्रॉब्लम को हम लोग कैसे सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, तो देखिए हम लोग जानते हैं, जैसे मैं बात करूं मैं बात करूं कि अगर मैं greatest integer of n into x लिखता हूं तो क्या मैं इसको n into greatest integer of x लिख पाऊंगा? ठीक है, ये कभी पॉसिबल नहीं होगा, this will never be possible. ठीक है, ये कभी पॉसिबल नहीं होगा। तो greatest integer of n into x की वैल्यू क्या होगी? ठीक है, इसके लिए एक सीरीज दी हुई है। क्या सीरीज है? सीरीज दी हुई है k is equal to zero to n minus one greatest integer of x plus k by n। ठीक है, ये एक सीरीज दी हुई है। इस सीरीज की सहायता से हम लोग जैसे हम हम लोग greatest integer of n x की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। तो जैसे मुझे greatest integer of two x की वैल्यू कैलकुलेट करनी हो, greatest integer of two x की वैल्यू क्या होगी, तो देखो यहाँ पे n क्या है, टू है, यानी k is equal k is equal to zero to n minus one, यानी one greatest integer of x plus k by n। तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, एक बार k is equal to zero रखोगे और एक बार वन रखोगे, तो यहाँ पे क्या आएगा, summation of x plus k is equal to zero रखा, डिवाइडेड बाय n क्या है, n यहाँ पे टू है, plus greatest integer of x plus k is equal to one रखोगे, वन बाई एन, एन क्या है, टू है। ठीक है, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी greatest integer of x plus x plus one by two. ठीक है, greatest integer of two x की वैल्यू क्या होगी, greatest integer of x plus greatest integer of x plus one by two. ठीक है, इस चीज को याद रखना है। ऐसे ही greatest integer of three x की वैल्यू क्या हो जाएगी, अगर मैं लिखना चाहूं तो greatest integer of three x की वैल्यू हो जाएगी ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स, ये कहां तक जाएगा, greatest integer of three x की वैल्यू अगर लिखना है तो ये k is equal to zero to कहां तक जाएगा, टू तक जाएगा। ठीक है, तो समेशन ले लो, यहाँ पे k आ, की वैल्यू पहले जीरो पुट करो, फिर वन पुट करो, फिर टू पुट करो, n की वैल्यू क्या है, थ्री है, तो यहाँ इसमें क्या आएंगे, थ्री टर्म्स आएंगे, plus x plus one by three plus plus x plus two by three. ठीक है, हम इस तरीके से टू एक्स और थ्री एक्स की वैल्यू को लिख सकते हैं। अब देखो हमें क्या करना है, हमें जस्ट इसमें क्या करना है कि इसको मान लो इक्वेशन नंबर वन और इसको मान लिया हम लोगों ने इक्वेशन नंबर टू। ठीक है, इक्वेशन नंबर वन और टू में, मतलब इक्वेशन नंबर टू में हम क्या करेंगे, दोनों साइड इस टर्म को ऐड कर दें। अगर greatest integer of x plus one by two को अगर हम ऐड कर दें तो ये क्या हो जाएगा, greatest integer of three x plus greatest integer of x plus one by two and this will equal to greatest integer of x plus greatest integer of x plus one by two, ठीक है, प्लस यहां देखना, plus greatest integer of x plus one by three plus greatest integer of x plus two by three. ठीक है, ये मिल गया। अब इस टर्म को हम लोग क्या लिख सकते हैं, आ, इस टर्म को हम लोग क्या लिख सकते हैं, इस टर्म को, इस टर्म की जगह हम लोग लिख सकते हैं ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ टू एक्स। ठीक है, इस टर्म की जगह हम लोग greatest integer of two x लिखेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, देखो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा greatest integer of three x plus greatest integer of x plus one by two is equal to, हम लोगों ने क्या कर दिया, हम लोगों ने greatest integer of x plus greatest integer of x plus one by two की जगह greatest integer of two x की वैल्यू पुट कर दी, तो ये हो जाएगा greatest integer of two x और दो अदर टर्म्स क्या होंगे, एज इट इज रहेंगे। दो अदर टर्म्स क्या है, greatest integer of x plus one by three plus greatest integer of x plus two by three. ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, greatest integer of x plus one by three plus greatest integer of x plus two by three. ठीक, ये पुट कर दिया हम लोगों ने। अब क्या देखो, अब मैं अगर ये लिखना चाहूँ, यहाँ पे थ्री एक्स की वैल्यू, थ्री एक्स की वैल्यू अगर मैं लिख दूं, let suppose n by two, three x की वैल्यू अगर मैं n by two put कर दूं तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, x की वैल्यू यहाँ पे हो जाएगी n by six, ठीक है। तो इस इक्वेशन में इसकी वैल्यू अगर मैं पुट करूं तो ये क्या हो जाएगा, greatest integer of n by two plus greatest integer of x की जगह मैंने क्या पुट किया, n by six, तो ये हो जाएगा n sorry n plus three by six is equal to क्या हो जाएगा, ये टू एक्स की वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगी, greatest integer of n by three plus greatest integer of क्या हो जाएगा, x की जगह हम लोग क्या पुट करेंगे, n by six, तो यहाँ पे n plus two by six और ये हो जाएगा greatest integer of n plus four by six. तो इस तरीके से ये जो एस रामानुजन ने ये फ्लोर इक्वेशन या ग्रेटेस्ट इंटीजर इक्वेशन दिया था, इस तरीके से हम लोग इसको प्रूव कर सकते हैं, ठीक है, ये जो दिया था। अब देखो इसमें एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज मैं दिखा रहा हूँ कि हम लोगों ने क्या लिखा है। हम लोगों ने ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ, देखो यहाँ पे जैसे हम लोगों ने greatest integer of two x की वैल्यू लिखी है, greatest integer of two x की वैल्यू लिखी है greatest integer of x plus greatest integer of x plus one by two, ठीक है। तो अगर मैं x को x by two से रिप्लेस कर दूं, यहाँ पे अगर मैं x को x by two से रिप्लेस कर दूं तो ये क्या हो जाएगा, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x की वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पे, greatest integer of x by two plus greatest integer of x plus one by two, ठीक है। ऐसे ही हम लोगों ने क्या लिखा था, greatest integer of greatest integer of three x की वैल्यू हम लोगों ने क्या लिखी थी, greatest integer of three x की वैल्यू हम लोगों ने लिखी थी greatest integer of x plus greatest integer of x plus one by three plus greatest integer of x plus two by three, ठीक। तो अगर मैं इस इक्वेशन में इस इक्वेशन में अगर मैं रिप्लेस कर दूं x को x by three से, x by three से अगर मैं रिप्लेस कर दूं तो ये क्या हो जाएगा, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x की वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पे, ये हो जाएगी greatest integer of x by three plus greatest integer of x plus one by three प्लस क्या हो जाएगी, greatest integer of x plus two by three, x plus two by three. तो यहाँ पे एक ब्यूटीफुल रिजल्ट मिल रहा है कि ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x की वैल्यू क्या होती है यहाँ पे, greatest integer of x by two plus greatest integer of x plus one by two. Similarly greatest integer of x की वैल्यू क्या होती है, greatest integer of x by three plus greatest integer of x plus one by three plus greatest integer of x plus two by three. ऐसे ही ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x को हम लोग ये भी लिख सकते हैं, greatest integer of x by four plus greatest integer of x plus one by four, ठीक है, plus greatest integer of x plus two by four plus greatest integer of x plus three by four, ठीक है। अगर हमें ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x को इस तरीके से भी लिख सकते हैं, एक और टर्म बढ़ा सकते हैं इसमें, जैसे greatest integer of x by five plus greatest integer of x plus one by five plus greatest integer of x plus two by five plus greatest integer of x plus three by five plus greatest integer of x plus four by five, ठीक है। इसमें कितने टर्म आ जाएंगे, इसमें पांच टर्म आ जाएंगे, इसमें तीन चार टर्म, इसमें कितने आ जाएंगे थ्री टर्म्स और इसमें टू टर्म्स। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x को हम लोग या तो ऐसे लिख दें, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x को या तो ऐसे लिख दें, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x को या तो ऐसे लिख दें, या ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x को ऐसे लिख सकते हैं। मतलब किसी भी मेथड से हम लोग ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x को लिख सकते हैं। तो एक ये बहुत ही सुंदर रिजल्ट है, ठीक है। नीचे आगे भी हम लोग कर सकते हैं, जैसे ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x को अगर मैं लिखना चाहूँ तो x बाई सिक्स से भी लिख सकता हूँ एंड सो ऑन। इसमें कितने टर्म हो जाएंगे, सिक्स टर्म आ जाएंगे, ठीक है। तो इन सब की वैल्यू, इसकी वैल्यू भी ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x के बराबर होगी, इसकी वैल्यू भी ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x के बराबर होगी, इसकी वैल्यू भी ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x के ही बराबर होगी, इसकी वैल्यू भी ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x के बराबर होगी। तो ये जो हमारा प्रॉब्लम था, प्रॉब्लम क्या था कि फंक्शन f1x की वैल्यू क्या है, फंक्शन f1x की वैल्यू है greatest integer of x by four plus greatest integer of x plus one by four plus greatest integer of x plus two by four plus greatest integer of x plus three by four. इसका मतलब ये किसकी वैल्यू है, ये ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x की वैल्यू है, ठीक है। F2 की वैल्यू क्या है, फंक्शन f2x की वैल्यू क्या है, greatest integer of x by two plus greatest integer of x plus one by two. इसका मतलब क्या है, ये किसकी वैल्यू है, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x की वैल्यू है, ठीक है।
यानी ये दोनों फंक्शन क्या हैं, सेम है। दोनों फंक्शन क्या हैं, ये दोनों फंक्शन सेम हैं। तो हम जानते हैं कि ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स की का जो डोमेन होता है वो क्या होता है, ऑल रियल नंबर होता है। मतलब इस फंक्शन का, फंक्शन एफ वन एक्स का भी डोमेन क्या होगा, रियल नंबर होगा, माइनस इंफिनिटी टू इंफिनिटी। और इस फंक्शन का भी क्या होगा, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स का डोमेन क्या है, minus infinity to infinity, all real number होगा, ठीक है। तो अगर इन दोनों डोमेन का इंटरसेक्शन लेंगे तो क्या आएगा, ऑप्शन ई जो होगा वो राइट हो जाएगा। और क्या आएगा, माइनस इंफिनिटी टू इंफिनिटी, ये जो डोमेन है इन दोनों के इंटरसेक्शन, इन दोनों के डोमेन का इंटरसेक्शन लेंगे तो क्या निकल के आएगा, माइनस इंफिनिटी टू इंफिनिटी। तो इस तरीके से इस प्रॉब्लम को हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। तो अभी जैसे ये <clears throat> इसको हम लोग क्या कहते हैं, Ramanujan floor equation, Ramanujan floor equation, floor equation, ठीक है। ये Ramanujan Floor Equation है, ठीक है। ये पहला फ्लोर इक्वेशन, ऐसे ही दो फ्लोर इक्वेशन और हैं रामानुजन के, वो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में देखेंगे, ठीक है। और इसको हम लोगों ने डिराइव भी कर दिया। हमेशा ये याद रखना, ये greatest integer of x function की प्रॉपर्टी होती है कि greatest integer of n x will never equal to greatest integer of n, greatest integer of x into n, ठीक है। एन को कभी भी हम लोग बाहर नहीं निकाल सकते हैं। अगर आपको इसकी वैल्यू चाहिए तो greatest integer of n x की वैल्यू क्या होगी, एक ये समेशन की एक सीरीज है, ठीक है। इस सीरीज के थ्रू हम लोग निकाल सकते हैं। और हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया है, बहुत सारे कैलकुलेशन किए हैं। Greatest integer of two x की वैल्यू ये, greatest integer of three x की वैल्यू ये होती है। और फिर हम लोगों ने जो Ramanujan Floor Equation है इसको हम कैसे आया है फ्लोर इक्वेशन इसको समझाया है, ठीक है। और इसके बाद हम लोगों ने एक ब्यूटीफुल रिजल्ट दिखा कि ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स की वैल्यू को हम लोग किस किस फंक्शन के फॉर्म में लिख सकते हैं। मतलब ये भी क्या रिप्रेजेंट करेगा, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स, ये इक्वेशन भी greatest integer of x represent करेगा, ये इक्वेशन भी greatest integer of x represent करेगा, ये इक्वेशन भी greatest integer of x represent करेगा। और आपको आगे और बढ़ाना है तो और भी जैसे इनफाइनाइट नंबर ऑफ इक्वेशंस जो होंगे इसमें, infinite number of equations greatest integer of x function को इनफाइनाइट नंबर ऑफ इक्वेशन से रिप्रेजेंट किया जा सकता है, ठीक है। कहाँ से, इनफाइनाइट नंबर ऑफ इक्वेशन से हम लोग इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सारा जो कैलकुलेशन था एस रामानुजन का, वो किस पे था? इन्फिनिटी पे कैलकुलेशन था। उन्होंने ही इन्फिनिटी को जाना था, देखा था, ठीक है। उससे पहले और उसके बाद कोई भी ऐसा मैथमेटिशियन नहीं हुआ है जिसने अभी तक, फिलहाल अभी तक जिन जिन्होंने इन्फिनिटी को देखा हो और जाना हो, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं।